बोलिए वीर बजरंगबली की जय, बोलिए शनि देव जी महाराज की जय। मेष राशि वाले गुरु आपके दशम भाव में प्रवेश करने जा रहे हैं। आपके लिए बेहद खास समय रहने वाला है। 30 और 31 मार्च का बहुत बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। क्या कैसे रहने वाला है, आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि वो कौन से बड़े बड़े बदलाव बृहस्पति का मकर में गोचर के कारण और गुरु का आपके दशम भाव में प्रवेश करने के कारण, और तीसरा जो बन रहा है वो है गुरु और शनि की युति। इन सब के कारण आपके लिए महीने के इस अंतिम दो दिनों में 30 और 31 मार्च को क्या-क्या बड़े बदलाव होने जा रहे हैं, क्या-क्या खास होने वाला है, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे। लेकिन मित्रों, सबसे पहले आप ये कंफर्म कर लें कि आप मेष राशि वाले हैं भी या नहीं, क्योंकि आपने पूरा वीडियो देख लिया और पता चला कि आप तो मेष राशि के थे ही नहीं, और फिर बाद में आपको पछतावा होगा। अथवा आप जिस व्यक्ति के लिए ये वीडियो देख रहे हैं वो व्यक्ति मेष राशि का है या नहीं, ये भी आपको कंफर्म कर लेना चाहिए। मेरे इस लाइन को, इस वाक्य को बोलते ही आपके मन में ये संशय आ गया होगा कि ये बात तो सही है कि मेष राशि का मैं हूँ या नहीं, अथवा जिसके लिए ये वीडियो देख रहा हूँ वो मेष राशि का है या नहीं, ये कैसे पता चलेगा। आइए आपकी इस समस्या का समाधान मैं किए देता हूं और आपको आ, बताता हूं कि आप मेष राशि के हैं या नहीं। मित्रों, अभी आपके स्क्रीन पर में हमने आपके लिए ये मेहनत किया है, आपके लिए बनाया है ये कि मेष राशि जो लिखा हुआ है, ये मेष राशि, और इसके सामने नाम अक्षर लिखा हुआ है, और इसके सामने जो अक्षर है जैसे कि चू, चे, चो, ला, ली, लू, ले, लो और औ, इनमें से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम शुरू होता है तो आपकी जो राशि हुई वो मेष हुआ। जैसे कि आपका नाम मान लो कि अ अक्षर पे शुरू होता है, जैसे आपका नाम अमन है, अमृत है, अमेरिका है, कुछ भी आपका नाम अगर है तो आपकी राशि मेष हुई। आपका क्या नाम है आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। जैसे कि आपका लो अक्षर पर में नाम शुरू होता है, आपका नाम लो अक्षर पर मेरे मुझे याद नहीं आ रहा है, जैसे कि लो से लोहा, लो से लोहान, इस प्रकार का, लो ला अक्षर पर में लाला, इस प्रकार से आपका किस अक्षर से क्या नाम शुरू होता है अथवा किसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि आप कंफर्म हो जाए, मैं चेक कर लूँ कि आपका नाम मेष राशि का ही है। मित्रों, आपके राशि स्वामी जो हैं वो मंगल देवता हैं और आपका जो स्वामी है, आपका जो मालिक है वो मंगल देवता है और आपके देवता के दसवें घर में गुरु का प्रवेश हो रहा है, तो इसका क्या प्रभाव होगा हम आपको बताएंगे। और आपका जो जीवन रत्न है वो मूंगा है। आप अपने जीवन में समस्याओं के समाधान के लिए, आप अपने जीवन से परेशानियों को दूर करने के लिए, नष्ट करने के लिए मूंगा धारण कर सकते हैं। लेकिन अभी पूरा देश लॉकडाउन में है, अभी आपको हो सकता है तो मूंगा ना मिले, तो इस स्थिति में आप क्या करेंगे, मैं आपको इसके लिए लास्ट में एक वीडियो के अंत में एक मंत्र बताऊंगा जिसका जाप करके आप मूंगा धारण जो आप पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये खर्च करेंगे वो बिना खर्च किए हुए आप उतना फल प्राप्त कर सकते हैं। अभी आपको केवल क्या करना है कि मंगलवार के दिन लाल कलर का कपड़ा पहनना है, रेड कलर का, बस इतना ही करना है आपको। और लास्ट में जो मंत्र बताऊंगा उस मंत्र का जाप करना है। आइए अब जानते हैं, अब आप समझ चुके होंगे कि आपकी राशि मेष है या नहीं, अथवा आप जिस व्यक्ति के लिए ये वीडियो देख रहे हैं उसकी राशि मेष है या नहीं। अब जानते हैं कि क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है। मित्रों, देवताओं का गुरु कहे जाने वाले बृहस्पति ग्रह आज यानी कि 29 तारीख को, 29 मार्च को शाम सात बज के आठ मिनट में मकर राशि में गोचर करने जा रहे हैं, प्रवेश करने जा रहे हैं। यहाँ पर मैं मकर राशि में के स्वामी शनि और बृहस्पति गुरु की दोनों की युति भी होने जा रही है, दोनों एक साथ मिलने वाले हैं, दोनों का योग भी होने जा रहा है। मित्रों, वैदिक ज्योतिष के अनुसार गुरु का राशि परिवर्तन जो है सो काफ़ी अच्छा माना जाता है, काफ़ी अनुकूल माना जाता है। और जब इसका परिवर्तन होता है तो लोगों के भाग्य बदल जाते हैं, कई की किस्मत बदल जाती है, दिन और रात बदल जाते हैं, कई जिंदगी के मायने बदल जाती हैं। क्योंकि देवगुरु की दृष्टि अमृत मानी जाती है, ऐसा कहा जाता है कि देवगुरु की दृष्टि जिस पे पड़ गई उसको जीवन में सब कुछ प्राप्त हो जाता है। आपको क्या-क्या प्राप्त होगा आइए इस वीडियो में जानते हैं। मित्रों, देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से दसम भाव में प्रवेश करेंगे आज। यह आपके नौवें और बारहवें भाव के स्वामी भी हैं और मकर राशि में गुरु गोचर के प्रभाव से आपके कार्य क्षेत्र में कुछ कुछ ऐसी स्थिति होगी जो उतार चढ़ाव आएगी, उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी, कुछ ऊपर नीचे अप एंड डाउन्स आपको देखने को मिलेंगे। और यह बृहस्पति आपसे काफ़ी मेहनत भी करवाएगा, आपसे पसीना भी बहवाएगा। आप ज़्यादा मेहनत करेंगे, आप कसरत करेंगे, आप ज़्यादा काम करेंगे और जब ज़्यादा काम करेंगे तो फल की भी ज़्यादा प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। कार्य क्षेत्र में बृहस्पति का गोचर विशेष रूप से आपको अपने बारे में विचार करने पर मजबूर कर देगा। आप विशेष विचार करेंगे, अपने बारे में सोचेंगे, अपने भविष्य के बारे में सोचेंगे और सही काम आप कर रहे हैं अथवा नहीं, ये आपको समझ में इन दो दिनों के अंदर आ जाएगा।
आप वो निर्णय ले लेंगे, आप वो डिसीजन ले लेंगे कि मुझे क्या करना है, मैं जो काम कर रहा हूँ वो हमारे भविष्य के लिए सही है या नहीं, ये आपको समझ में आ जाएगा। मित्रों, आ, आपकी योजनाएं जो हैं सो फलीभूत होनी शुरू हो जाएंगी। आप जो योजना बना रहे थे, आप जो निर्णय ले रहे थे, आप जो विचार कर रहे थे, वो सारी रिजल्ट आपके सामने आने शुरू हो जाएंगे। लेकिन कार्यक्षेत्र में आपका अति आत्मविश्वास आपको परेशानी में डाल सकता है, इसलिए कॉन्फिडेंस कहा भी गया है कि अच्छा होता है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस जो है अच्छा नहीं होता। तो ओवर कॉन्फिडेंस में ना पड़े, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मित्रों, अपने काम में विशेष ध्यान दें, काम से काम रखें, दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप ना करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बृहस्पति के इस गोचर से आपके धन में विशेष वृद्धि होने जा रही है। आपको पैसा पर्याप्त मात्रा में आने जा रहा है, धन की स्थिति आपकी मजबूत होने जा रही है। अब आप कहोगे कि पूरा देश लॉकडाउन है, कोई काम धंधा नहीं चल रहा है, सारी चीज़ें दुनिया तबाह होने पे लगी हुई है और आप कह रहे हैं कि धन में वृद्धि होगी। हाँ, धन में मेष राशि वालों के लिए वृद्धि होगी, चाहे वो कारण कुछ भी हो, परिस्थिति कैसी भी बने, लेकिन मेष राशि वालों के धन में वृद्धि होगी। और इतना ही नहीं, धन में वृद्धि होगी ही नहीं, समाज में आपको सम्मान भी मिलेगा। समाज में आपको एक सम्मानित व्यक्ति के रूप में देखा जाएगा, एक पद दिया जाएगा, एक विशेष व्यक्ति का दर्जा आपको दिया जाएगा, ये भी आपको प्राप्त होने जा रहा है। और ऐसा धन कोई काम का नहीं जहां पर मैं जिस धन के माध्यम से आपको इज्जत न मिले, प्रतिष्ठा न मिले। लेकिन इस समय बृहस्पति के गोचर के कारण, बृहस्पति के आपके दसवें भाव में प्रवेश के कारण आपको इज्जत, दौलत और शोहरत सब कुछ मिलने जा रहा है। आपके पारिवारिक जीवन में खुशियां आ जाएंगी। आपके बुजुर्ग आपको आशीर्वाद देंगे, फलो फूलो अनेक प्रकार का आशीर्वाद देंगे और जिसके आशीर्वाद के कारण जीवन में आप विशेष तरक्की करेंगे, इसकी संभावना है। इसके प्रभाव से आपको आपके भाग्य का पूरा साथ मिलेगा और आपके सारे अटके हुए काम जितने भी थे वो सब बनना शुरू हो जाएगा, जिससे कि आपकी आर्थिक स्थिति जो है बहुत मजबूत हो जाएगी। बहुत मजबूत का मतलब बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी और आप अपने सामाजिक स्तर को ऊंचा उठाने में सफल हो पाएंगे। समाज में आपका एक महत्व होगा, एक स्थान होगा, जो व्यक्ति विशेष का स्थान होता है समाज में, वो स्थान आपको मिलना शुरू हो जाएगा और आप समाज के सर्वोच्च पद पर पदासीन होंगे।
आप अपने समाज में सर उठाकर जिएंगे। आपको अपने काम पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। ऐसा ना हो कि समाज में पद, मान, प्रतिष्ठा, धन, दौलत, इज्जत से आपका मन बदल जाए और आप अपने काम पर में ध्यान देना बंद कर दें। नहीं, आपके इसी काम के कारण आपको समाज में इज्जत मिल रहा है, प्रतिष्ठा मिल रहा है, तो आप अपने काम को बिल्कुल ना छोड़ें। मैंने आपको कहा था कि मैं आपको उपाय भी बताऊंगा कि कौन सा उपाय आपको इन दो दिनों के लिए करना है। उपाय ये है कि गौ माता को हल्दी और चने की दाल मिला करके अगर आप खिलाते हैं, आ, मिला करके और आटा, ये तीनों चीज़ें, हल्दी, चने की दाल और आटा, आटा चाहे वो मक्का का ही क्यों ना हो, आप ये तीनों को मिला करके अगर गौ माता को खिलाते हैं तो ये दो दिन जो हैं और भी बड़े बड़े बदलाव होंगे, और भी चमत्कार होगा, और भी बृहस्पति का, गुरुराज का, ग्रहराज का, बृहस्पति का, गुरुदेव का आप पर में आशीर्वाद बनेगा। और वैसे भी दसवें भाव में गुरु आपके प्रवेश कर रहे हैं, दसवां भाव कर्म का होता है और कर्म के माध्यम से आपको विशेष सफलता की प्राप्ति होगी। हमने आपको बताया था कि मैं आपको मंत्र बताऊंगा, जो वो कौन सा मंत्र है जिससे कि आपको मूंगा धारण करने के बराबर का फल मिलेगा। मंत्र है ओम मंग मंगलाय नमः, ओम मंग मंगलाय नमः। इस मंत्र का आपको दैनिक रोज एक माला जाप करना है जब तक आप मूंगा धारण नहीं कर पाते हो, जब तक आप इतने सक्षम नहीं हो जाते जिसमें कि पाँच दस हज़ार रुपये खर्च कर सकें, तब तक आप इस मंत्र का दैनिक जाप करें। और अभी जब तक नवरात्रि है, जब तक ये कोरोना वायरस का समय चल रहा है, महामारी खत्म नहीं हुई है, तब तक आप महामारी नाश के लिए इस मंत्र का जाप करें। वो मंत्र मैं आपको बता देता हूँ, उसको आप नेट पर से सर्च करके निकाल लेना। आप मंत्र सर्च करना, जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। इस मंत्र का जाप अभी पूरा विश्व कर रहा है, क्योंकि ये माँ दुर्गा के, दुर्गा सप्तशती के किताब में, पुस्तक में अंतिम में दिया गया है। महामारी नाश का ये मंत्र है, तो पूरा दुनिया इस मंत्र का जाप कर रहा है। आप भी जाप करें और इस महामारी के नाश में भागी बने। चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा, आपके लिए बेनिफिशियल साबित अवश्य हुआ होगा। अगर आपको पसंद आया मित्रों तो इस वीडियो को लाइक करें और आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितना भी नंबर है, चाहे वो व्हाट्सएप में हो, फेसबुक में हो, आप उन सभी के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें। आपका मुझ पर बड़ा आभार होगा और मेरा हिम्मत बनता रहेगा कि मैं आपके लिए वीडियो बनाता रहूं, अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूं। और अगर आप नए हैं, इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अपने घर में रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।